लाल किले पर देश के 78 वे सतंतरता दिवस समारों के दोरान राहूल गांदी की सिटिंग अरेंजमेंट विवादों में गिर गई है। के स्विवाद पर सरकार की तरफ से सफाई आई है कि राहूल गांदी को पीछे की सीट इसलिए दी गई क्योंकि आगे की सीटें ओलंपिक खिलाडियों के लिए रेजर्व थी। नहीं है नरेंद्र मोधी एक छोटी मांसिक्ता के और बड़े छोटे दिल के आदमी है। और इसका प्रमाण वो खुद ही बार बार दे देते हैं। एक बात और भी है कि छोटे मन के लोगों से बड़ी बातों की उम्मीद नहीं करनी चाहिए। आज इस पतंत्रता दिवस समारों पर नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी को पाचवी लाइन में बिठा कर नरेंद्र मोधी आपने अपनी कुंठा दो दिखा दी। लेकिन इससे राहुन गादी को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो पाचवी लो में बैठे या पचासवी लो में बैठे वो जननायक है और उसी शुद्दत से लोगों के मुद्दे उठाएंगे जैसे वो उठा रहे हैं। लेकिन यह दिखाता है कि आप और आपकी सरकार के मन में लोगतंत्र के लिए लोगतंत्रिक परमप्राओं के लिए नेता पृतिपक्ष के लिए तनिक भी इजबस्द नहीं हें। क्योंकि सच यह है कि नेता प्रतिपक्ष की rank cabinet मंतरी की नहीं होती है पहली रो में सारे cabinet मंत्री बैठे हुए थे लेकिन नेता प्रतिपक्ष राहुल काधी को पांचवी रो में नहीं बठाया गया खर्गे जी के लिए भी ती वा पांचवी रो में ही थी मिश्माइब के उलंपियन को इजट और संहां देना चाहिए मिश्माइब 9 नेता प्रतिपक्ष लोगतंत्र में इसलिए जरूरी है क्योंकि वो सरकार को जवाब दे बनाता है, वो सरकार को कटगरे में खड़ा करके लोगों के मुद्दे उठाता है, असलियत यह है कि राहुल गांधी से आप लोग असहज हो जाते हैं, वो आप में आप डालते हैं, आ आपके भरष्टाचार को, आपकी नाकामियों को, आपके मुँपर कहने की ताकत रखते हैं, तो आप उनसे आखें चुराते हैं, लेकिन कोई फरक नहीं परता, आप पांचवी रो में बठाईए या पचासवी रो में राहुल गांधी फिर भी राहुल गांधी रहेंगे, लेकिन ये करकर एक बार फिर से आप लोग इतने छोटी मानसिक्ता के छुद्र, बिलकुल चुहे के कलेजे वाले लोग हैं, ये फिर से आपने सिर्थ कर दिया,